नमस्कार दोस्तो रहस्मय चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम बात करेंगे रामायन काल की एक रहस्मय गुफा के बाड़े में जो बाली की गुफा इस नाम से भी परचित है दोस्तो आप लोगों को ये बात तो पता ही होगा कि सुग्रीप और बाली वो दो भाई थे ए बाली ललकार सुनके उसके पीछे पीछे दौरते हैं और उनके पीछे सुग्रीप भी जाता है दोनों भाई को आते हुए देखके वो राक्षश बहुत जादा डर जाता है और वो डर के मारे जाके एक गुफा के अंदर चुप जाता है लेकिन बाली भी उनके पीछे ये बात करके बाली अंदर चला जाता है दोस्तों बाली इतना ज्यादा सक्तिशाली था कि उनके सामने राभन भी बहुत छोटे नजर आते थे ये गुफा इतना घना था कि बाली को भी उस शाक्षष को ढूंड के उसको बद करने में 12 साल की वक्त लगा था इस गुफा को ज इस कुफा से कोई वापस नहीं आपाया है और के लोजिकल सर्भय औफ इंडिया की कुछ प्शोथ करता जब घुपा के अंदर जाने की कोसिस ही तब उन्हें मकडी के जाल जैसे चारो तरफ गुफा के अंदर जाने के रास्ता दिखा अंदर जाने की बज़े बाहर निकल जाना ज़्यादा महपूर समझा और कुछ दिन बाद दुबारा पूरी तैयारी के साथ आने की धानी इस बार उन्होंने अपनी पूरी तैयारी के साथ आये और उनके साथ खाना, पानी, GPS लोकेशन, कमपस जैसी बहुत सारी तकनीके शाधन साथ में था कुछ दूर अंदर जाते ही वो एक ऐसे जगा पे पहुचा जहां से बहुत सारे छोटे बड़े गुफा चारो तरफ निकला हुआ था लेकिन उनमें से जो गुफा सबसे बड़ी थी उसके अंदर जाने की ठानी अंदर जाते ही उन्हें चारों तरफ पानी तपकने की आवाज सुनाई दी और बहुत सारे चमगादर चीकता हुआ उनके सर के उपर से निकल गया। कुछ दूर अंदर जाके उनको एक ऐसी दराबनी चीज मिला जो ये मानने में मजबूर कर देता है कि ये गुफा सच में वही गुफा है जहां बाली और माया भी राक्षश की युद्ध हुआ था। उनको वहां एक इतनी बड़ी नाखून मिलता है जो नाहीं इनसान का है नाहीं कुसी बड़े से बड़े जानवर का वो नाखून था उस माया भी राक्षश का इस घटना के बाद वो लोग वापस आ गए और गुफा के अंदर जाने पर बैंड लगा देया गया और ये मान झाल झाल